हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आपने पत्ता गोभी के परांठे सब्जी तो बहुत बार खाई होगी, लेकिन आज मैं बनाऊंगी पत्ता गोभी से कुछ यूनिक सा जो बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही हेल्दी है, जिसे मैंने सिर्फ एक चम्मच तेल से तैयार किया है। तो आइए शुरू करते हैं। मैंने लिए है मीडियम साइज़ के पत्ता गोभी, इसे दो हिस्सों में डिवाइड किया है। उसके बाद इसका बीच वाला जो वेस्ट मटेरियल होता है उसे कट करके बाहर निकाल दिया है। उसके बाद पत्ता गोभी को लंबे लंबे स्लाइसेस में बिल्कुल पतला पतला कट कर लेंगे। आप चाकू, स्लाइसर किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हम लेंगे एक बाउल और पत्ता गोभी को उसमें ट्रांसफ़र करेंगे। पत्ता गोभी को अच्छे से धोने के बाद मैंने इसे छलनी में डाल दिया था ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो बाहर निकल जाए। पत्ता गोभी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ और धुला हुआ धनिया, और साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक हरी मिर्च बिल्कुल बारीक बारीक चॉप्ड करके। इस रेसिपी को और ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए थोड़े से स्वीट corn लेंगे, उन्हें मिक्सी जार में डाल करके बिल्कुल हल्का सा ही पीसेंगे। इन कटलेट्स में स्वीट corn का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए, मैंने बिल्कुल हल्के हल्के से दरदरे फॉर्म के स्वीट corn पीस लिए हैं। स्वीट corn ऐड करने के बाद इसे क्रंची और करारा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच suji. अगर आपके पास suji नहीं है तो चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही में तीन बड़े चम्मच besan डालेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी haldi, थोड़ी सी aizwain, एक चम्मच Garam masala और लास्ट में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा chat masala. सभी मसाले डालने के बाद एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं हाथों से ही मिक्स कर रही हूँ क्योंकि चम्मच से उतना इजीली उतना अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है। अब हम इसमें बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एक डो लगा करके तैयार कर लेंगे। पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ही डालें क्योंकि बहुत ज़्यादा डालने पर ये गीला हो जाएगा। पत्ता गोभी के अंदर खुद का भी पानी होता है। और ये देखिए, मैंने डो लगा करके तैयार कर लिया है। उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा सा ऑयल दोनों हाथों पे अप्लाई कर लेंगे और हाथों को चिकना कर लेंगे। हाथों को चिकना करने के बाद नींबू जैसी थोड़ी सी बॉल हम तोड़ लेंगे और उसके बाद उसे गोल गोल कर लेंगे। cutlet का साइज़ अपने हिसाब से छोटा बड़ा जैसा मर्जी हम रख सकते हैं। उसके बाद इसे चारों तरफ से अच्छे से थोड़ा सा प्लेन कर लेंगे, बीच में से दबा लेंगे और इसकी एक फ़ाइन शेप बना करके तैयार कर लेंगे।
इसी तरह से मैंने बाकी सभी कटलेट्स भी बना करके तैयार कर लिए हैं। ये बहुत इजीली बन गए, इन्हें बनाने में मुझे कोई भी मुश्किल नहीं आई है। अब हम लेंगे एक पैन। मैंने इस पैन पे सुबह परांठे बनाए थे, मैं उसे ही यूज़ कर रही हूँ। और जैसे मैंने कहा था कि एक चम्मच तेल में मैं इस नाश्ते को बना करके दिखाऊँगी, इसीलिए मैंने अभी सिर्फ आधा चम्मच तेल ही पूरे तवे पर फैला लिया है। तवे को अच्छे से गर्म हो जाने दें। उसके बाद एक एक करके सारे कटलेट्स हम तवे पर डाल देंगे। ये मैंने रखा है अपना तीसरा कटलेट। बिल्कुल ठीक इसी तरह से बाकी सभी कटलेट्स भी हम अपने पैन पर रख देंगे। फ्रेंड्स, cabbage और corn का ये कॉम्बिनेशन जितना healthy है उतना ही टेस्टी भी, इसलिए इसे ज़रूर ट्राई करना। थोड़ी देर हो चुकी है, अब हम इनकी साइड चेंज कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि एक तरफ से ये कितने ज़्यादा करारे दिखाई दे रहे हैं। इसी तरह से हम सभी की साइड चेंज कर लेंगे और कुछ देर इन्हें सेकने देंगे। उसके बाद आधा चम्मच ऑयल हम और लेंगे और उसके बाद चारों तरफ से फैला लेंगे। और ये हुआ हमारा एक चम्मच तेल पूरा, इससे ज़्यादा हम नहीं लेंगे। और बस इसी तेल में ये सारी टिक्कियाँ, सारे कटलेट्स बिल्कुल एकदम से क्रंची हो जाएंगे, अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। उसके बाद एक फोक लेकर के सभी को अच्छे से प्रेस कर लेंगे ताकि ये अंदर से और ज़्यादा क्रंची हो जाएं। अब हम कोई भी कटलेट लेंगे और फोक उसके साइड पे लगाएंगे और इसे साइड पे लगा करके हम कटलेट की सारी साइड्स को हल्के हल्के से सेक लेंगे। इससे कटलेट साइड्स पर भी सिक जाएंगे और कच्चे नहीं लगेंगे। ठीक इसी तरह से हम बाकी सभी कटलेट्स में भी कर लेंगे। इस तरह से कटलेट्स की हम सभी साइड्स को सेक लेंगे। ये देखिए, मैं एक कटलेट और इस तरह से आपको साइड्स पे से सेक करके दिखा रही हूँ। हमारे कटलेट सिक करके बिल्कुल तैयार हैं सर्व करने के लिए। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन्हें पत्ता गोभी की स्मेल बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, उनके लिए आप इस तरह से पत्ता गोभी का स्नैक बना सकते हैं। और हमने इनमें ऐड की हैं corn, इसलिए बच्चों को भी बहुत अच्छे लगते हैं। आप इन्हें इवनिंग स्नैक में, ब्रेकफास्ट में किसी भी तरह से बना सकते हैं। ये हैवी ना हो इसलिए मैंने इसमें आलू भी ऐड नहीं किया और जैसा कि आप देख चुके हैं इसे सिर्फ एक चम्मच तेल से तैयार किया है। और पत्ता गोभी का ये स्नैक इतना टेस्टी और लाइट है कि इसे हार्ट पेशेंट और शुगर पेशेंट भी बिना सोचे समझे इजीली खा सकते हैं। अगर आपको ये यूनिक सी रेसिपी अच्छी लगी है तो फ़ौरन से लाइक कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की नई नई रेसिपीज़ आप लोगों को टाइम पर मिलती रहें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना।